हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में जिस ड्रग का हम Review करेंगे उस ड्रग का नाम है एल्प्राजोलैम। एल्प्राजोलाम का इंडिया में बहुत फेमस ब्रांड है Alpracare और इसके आगे लिखा है 0.5। तो दरअसल 0.5 इसकी Dose होती है, लेकिन टैबलेट्स में इससे कम Dose भी आती हैं, जैसे 0.25 या इससे ज़्यादा Dose आ सकती है, जैसे 1 मिलीग्राम या 2 मिलीग्राम। तो यानी कि एल्प्राजोलैम की डोजेस बहुत कम कम में आती है, यानी इसकी उस तरह नहीं है कि 500 mg, 400 mg, नहीं, बल्कि 0.5 या 1 या 2 या फिर मैक्सिमम 3 mg। तो इस तरह इसकी डोजेस होती हैं। वजह यह है कि ये एक साइकोट्रोपिक ड्रग है, यानी ये आपके ब्रेन में जाएगी और ब्रेन में जाके ये अपना फंक्शन परफॉर्म करती है, जिसका मतलब ये हुआ कि ये क्लिनिकली उन बीमारियों में इस्तेमाल होगी जिनका ताल्लुक ब्रेन से है। तो ज़्यादातर जो नफ्सियाती मसाइल होते हैं, जैसे कि एंजाइटी, यानी खामखा खामखा की फ़िक्रमंदी, बहुत ज़्यादा एंजाइटी इंसान को डिप्रेशन में ले जाती है। कोई छोटी छोटी बात होती है, इंसान बहुत टेंशन ले रहा होता है, उसको खामखा की फ़िक्रमंदी होती है। ये बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। इसके लिए जो आप Dose यूज़ करते हो 0.25 mg से लेकर 0.5 mg तक इस्तेमाल करते हो। इसके अलावा एक नफ्सियाती मसला है पैनिक डिसऑर्डर। पैनिक डिसऑर्डर में क्या होता है कि अचानक से जो बच्चे होते हैं वो डर जाते हैं, कोई चीज़ ना भी हो फिर भी वो डर के बेहोश हो जाते हैं, तो पैनिक डिसऑर्डर कहलाता है। इसमें भी आप 0.5 mg से Dose शुरू करते हो। इसके अलावा प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, अक्सर ख़वातीन को कि जिनको मेंस्ट्रुअल साइकिल हो, मेंसेस से एक दो दिन पहले उनको बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन महसूस होता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लग जाती हैं और बिल्कुल किसी से बात करने के मूड में नहीं होती, मूड भी बहुत ऑफ रहता है उनका। तो इसको प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम कहते हैं और ये भी एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, इसमें ख़वातीन की कोई गलती नहीं होती। तो इसमें भी आप एल्प्राजोलाम का इस्तेमाल कर सकते हैं, 0.25 mg से Dose शुरू करते हैं। सो ये कुछ मसले मसाइल थे जो नफ्सियाती थे, जिनमें एल्प्राजोलाम क्लिनिकली बहुत ही यूज़फुल ड्रग साबित होती है। लेकिन कुछ Side Effects भी लोगों को महसूस होते हैं, जैसे एल्प्राजोलाम की वजह से बहुत ज़्यादा नींद आना शुरू हो जाती है, ड्राउजीनेस हो जाती है। एल्प्राजोलाम के एडिक्ट हो गए तो डिप्रेशन में बंदा चला जाता है, हेडेक हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, ड्राई माउथ, तो इस तरह के मसले मसाइल हो सकते हैं। लिहाजा Dose पर काबू रखें, एक्स्ट्रा डोजेज यूज़ न करें और डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक ही इस ड्रग का इस्तेमाल किया जाए। That's all.